हमारे देश में जहां मर्डर आम लोगों के हो या फिर वी वी आईपीस के इनसाफ के नाम पर अमूमन खाना पूर्ती होती है ऐसे में पत्रकार गौरी लंकेश की हत्या की गुत्ती सुलजाने में S.I.T. ने जो फूर्ती दिखाई उसे अब करनाटक सरकार सराहने जा रही है करनाटक सरकार ने एक सरक्रिलर जारी किया है कि गौरी लंकेश की हत्या का केस अंतराष्टी सुर्खियों में आ गया था। SIT ने बहुत बुद्धी मता के साथ इस केस को सुलजाया है। जिस वक्त जान शुरू की गई थी उस वक्त ग्रही मंत्री ने कहा था कि इसे सुलजाने पर 25 लाग का पुरुसकार दिया जाएगा। यह करनाटक राजय की जो सरकार है उसका कहना है। अब इस केस के चीफ इंविस्टिंग अफसर ने आवार्ड राशी जारी किये जाने की अपील की है। हम उमीद करते हैं कि SIT के प्रदर्शन से संतुष्ट होकर करनाटक सरकार 25 लाग रुपए वाइदे के मताबिक SIT को द चाकल की है। सप्लिमेंटरी चार्शीट में सनातन संस्था को भी शामिल किया गया है। इस चार्शीट में कहा गया है कि गौरी लंकेश की हत्या की साधिश करीब 5 लोगों ने रची थी। इसमें कहा गया है कि सनातन संस्था के अंदर के एक नेटवर्क ने गौरी कारण नहीं था गौर्णिर लंकेश की हत्या की साधिश पांत साल से रची जा रही थी कि अब आगे बभते हैं एक पुराना झार यादा रहा है शेर है जम के कीजे दुश्मनी पर will गुंजाइश रहे जम के कीजे दुश्वनी पर इतनी गुंजाइश रहे फिर कभी हम दोस्त बन जाएं तो शर्मिन दाना हूँ मौमता बैनर जी नरिंद्र मोदी के शपत ग्रहन में शामिल होने जा रही है एक गीत सुनिये कुछ और जमाना कहता है कुछ और है जिद मेरे दिल की मैं बात समाने की मानूं या बात सुनूं अपने दिल की कुछ और जमाना कहता है